श्री कृष्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 3 जून 2023 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान शनिदेव की कृपा से आज 12 में से सात राशि वालों को कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के योग हैं। इन सात राशि वालों में आज है वृषभ, मिथुन, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत विशाखा नक्षत्र से होगी और वृश्चिक राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के तेईस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के सात बज के पंद्रह मिनट पर होगा। आज राहु काल प्रातःकाल आठ बज के इक्यावन मिनट से आरंभ होकर के प्रातःकाल दस बज के छत्तीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धा पूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के छियालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज मेष राशि के लोग चुस्ती फुर्ती के साथ अपने प्रत्येक कार्य को आसानी से पूरा कर पाएंगे। विद्यार्थी वर्गों को परीक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी। नौकरी करने वालों को किसी की सहायता से कुछ नया सीखने का अवसर मिलेगा। मन में प्रसन्नता देखने को मिलेगी। पार्टनरशिप के व्यवसाय में कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना चाहिए। महिला वर्ग आज घर के काम में अधिक व्यस्त रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है।
शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में सरसों के तेल का दान करें, शमी पत्र अर्पित करें, यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज वृषभ राशि के जातकों के लिए कामकाज में अच्छी सफलता दिलाने वाला दिन रहेगा। आपकी मेहनत और भाग्य का साथ हर तरह से उत्तम प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति बेहतर रहेगी। आज आप अपने बलबूते पर कार्य क्षेत्र में लाभ प्राप्त कर पाएंगे। किसी प्रॉपर्टी डील के निर्णय आपके पक्ष में हो सकते हैं। पैसे खर्च वक्त वक्त करते वक्त पूरी सतर्कता बरतें। साथ ही आज वाहन चलाते समय भी सतर्क रहें। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में अनाज का दान करें, शमी पत्र अर्पित करें, यथाशक्ति शनि देव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज बेवजह किसी से मनमुटाव हो सकता है, इसलिए व्यवहार में नम्रता रखें। स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो आज आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। शरीर में चुस्ती फुर्ती बनी रहेगी। नौकरी हो या व्यवसाय, आज अच्छी सफलता आपको मिलने वाली है। पारिवारिक सुख भी बेहतर रहेगा। आपके अंदर बोलने की जो कला है वह आपको किसी भी क्षेत्र में कामयाबी के शिखर पर पहुंचाने में मददगार सिद्ध होगी। तरक्की पाने के लिए आप जी तोड़ मेहनत अवश्य करें। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव को मिठाई का भोग अर्पित करें, शमी पत्र चढ़ावें, यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज भाग्य आपका बेहतर साथ देगा। साथ ही आज आपका अपने मित्र और परिचितों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। इस समय में आपके लिए किसी नई व्यापारिक योजना पर कार्य करने के लिए उत्तम समय रहेगा। सूझबूझ के साथ काम करें, मुश्किलें आसान हो जाएगी। युवा वर्गों को करियर में बड़ी सफलता मिल सकेगी। आज का दिन कामकाज के क्षेत्र के लिए बेहतर रहेगा।
आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद शनि देवता के सामने सरसों के तेल का दीपक जलावें, पंचमेवा का भोग अर्पित करें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपनी बुद्धिमत्ता और चतुराई का परिचय देते हुए अपने कार्यों को आसानी से पूरा कर पाएंगे। वाणी में मधुरता रहेगी, जिसके कारण अपने मित्रों और रिश्तेदारों से संबंध में मधुरता बनी रहेगी। आज आपके घर में कोई मांगलिक कार्य संपन्न होने के योग हैं। अपने मित्र या परिचित से आज आपकी मुलाकात के योग हैं, जिसके कारण आपके चेहरे पर खुशी भी रहेगी। कार्य क्षेत्र में आज सफलता के योग हैं। आज आपको भाग्य का साथ उनासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव को पंचामृत से स्नान करावें, ऋतुफल का भोग अर्पित करें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। कार्य क्षेत्र में अच्छा दिन व्यतीत होगा। घर में अतिथियों के आगमन के कारण घर का माहौल अच्छा रहेगा। आपके मन में अपने गुरुजनों एवं बड़ों बुजुर्गों के लिए आदर सत्कार की भावना की वृद्धि होगी, जो आपके लिए फायदेमंद होगी। आपकी वाणी मधुर रहेगी, जिसके कारण दूसरों को अपनी ओर आकर्षित कर पाएंगे। कार्य क्षेत्र में आशातीत सफलता के योग हैं। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनिदेव के पास सरसों के तेल का दीपक जला करके काले उड़द का दान करें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आप अपने शत्रुओं को अपने ऊपर हावी बिल्कुल नहीं होने देंगे, बल्कि उनको परास्त करने में सफल भी रहेंगे। आज भाग्य का साथ आपको मिलने वाला है। परिवार और मित्रों के साथ घूमने फिरने की योजना आप बना सकते हैं। वर्तमान परिस्थितियों की वजह से व्यावसायिक गतिविधियां थोड़ी सी आज कमजोर रह सकती है। आज का दिन स्वास्थ्य के लिए बेहतर रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है।
शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के पास सरसों के तेल का दीपक जला करके मिश्री का भोग लगावें, श्रीफल चढ़ावें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन कामकाज के हिसाब से बेहतर रहेगा। किसी नवीन मित्र की सहायता से आपको अपनी योजनाओं में आशातीत सफलता अवश्य प्राप्त होगी। आज आर्थिक स्थिति भी बेहतर रहेगी, लेकिन अचानक खर्च आपके बढ़ने वाले हैं। आप जिस किसी भी कार्य को अपने हाथ में लेंगे उसमें आप सफल ही रहेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव को सरसों के तेल से स्नान करावें, काली ध्वजा अर्पित करें, यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज दिन की शुरुआत आपके लिए बेहतर होने वाली है। आप जिस किसी भी कार्य को अपने हाथ में लेंगे उसमें आप सफल ही रहेंगे। दूसरों के साथ मिलकर किए गए कार्यों में भी अच्छा लाभ प्राप्त कर पाएंगे। हमेशा अपनी सकारात्मक सोच आप बनाए रखें। आज व्यापारी वर्ग को विशेष रूप से अच्छे फल प्राप्त होने वाले हैं, जिससे धन लाभ के प्रबल योग बनेंगे। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। शनिदेव के मंदिर में ऋतुफल का दान करें, शमी पत्र चढ़ावें, यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज अच्छे लोगों से संबंध स्थापित होंगे जो आपको कार्य में सफलता प्राप्ति के लिए सहायता व मार्गदर्शन भी देंगे। नई मित्रता आपके उज्जवल भविष्य में काफी सहायक रहेगी। आज भाग्य का साथ भी आपको भरपूर मिलेगा। अधिकारी वर्ग जो है कार्य को देख करके प्रशंसा करेंगे। ससुराल पक्ष से खुशखबरी आपको मिल सकती है। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दस है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में सरसों के तेल का दीपक जलावें। शनि देवता के मंदिर में ऋतु फल का दान करें, शमी पत्र चढ़ावें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ।
कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज व्यवहार आपका बड़ा ही सौम्य रहेगा। व्यवहार में परिवर्तन दूसरों के लिए चर्चा का विषय हो सकता है। अपने स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतें। आज कामकाज में मन लगा करके काम करेंगे और किसी अपने की सहायता से ही आपको अच्छा धन लाभ होने के योग हैं। मित्रों से किया हुआ वादा पूरा करना आसान भी रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में स्टील की कटोरी में सरसों का तेल रख करके अपने ऊपर से वार करके शनि देव के मंदिर में दान करें, शमी पत्र चढ़ावें, यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मीन राशि के जातक आज के दिन अपने से बड़ों और सज्जन व्यक्तियों का आदर सत्कार करने में अग्रणी रहेंगे, जो उनके लिए फायदेमंद रहेगा। आज के दिन की शुरुआत भी बेहतर होने वाली है। कामकाज में अच्छा धन लाभ होगा। कारोबारियों को बड़े निवेश से बचने की जरूरत रहेगी। आज कुछ नई खरीदारी करेंगे। धन का संचय भी आज आप कर सकेंगे। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता की गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। काले वस्त्र में सवा किलो उड़द रख करके शनि देव के मंदिर में दान करें। शमी पत्र चढ़ा करके यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।